बहुत बहुत स्वागत है बच्चों मादिन सिक्षाई भाग के इस ऑनलाइन सिक्षर व्यवस्था में मैं मिठिलेश कुमार निशाद, लेक्चेरर, फिसिक्स, राजकी जुबले इंटर कालेज, गोरकपोर आज आपके लिए कक्षा 11 के भौतिक विज्ञान विशे के साथ उपस्तित हुआ हूँ आज का जो हमारा कंसिप्ट है, उसका नाम सरल रिखा में गती है और आज इसका चौथा भाग मैं आपके समक्ष लेके आया हूँ बचों, आज जो हमें अध्यन का जो विशेवस्तु है, जिस पे आज चर्चा होनी है, उसको देख लीजे सबसे पहले हम बात करेंगे आउसक तौरण के बारे में, फिर बात होगी ताचछडिक तौरण के बारे में फिर विटी ग्राफ के दौरा तौरण का निर्धारण किया जाएगा, फिर एक समान तौरण से गतिमान, वस्तु का विटी ग्राफ की विवेचना की जाएगी, और अंत में आपको ग्रिकार दिया जाएगा बच्चो पिछले लेक्षर में आपने वेग के बारे में विद्वत रूप से अध्यन किया और आपको ये बताया गया कि वेग क्या होता है बच्चो कल्पना कीजिए कि अगर कोई वस्तू का वेग समय के साथ अपरवर्दित हो तो हम कहते हैं कि वस्तू एक समान वेग से गतिमान है परंतु यदि किसी वस्तू का वेग समय के साथ लगतार परिवर्दित हो रहा हो तो हम कहते हैं कि वस्तू में त्वरण उत्वन हो गया है बच्चो आज का विशे वस्तू इसी बिंदू पर आधारित है तो सबसे पहले हम बात करेंगे आउसत त्वरण के बारे में जिसे हम एवरेज एक्सेलरेशन भी कहते हैं बच्चो किसी वस्तु के वीग में परिवर्तन एवं सम्यांतराल के अनुपात को आउसत त्वरण के नाम से जाना जाता है मान लीजे कि कोई वस्तु है जो समय T1 पर उसका वेग V1 है और कुछ समय पस्चात T2 समय पर उसका वेग V2 हो जाता है इस सम्यांतराल में अर्था T2 माइनस T1 सम्यांतराल में जो वस्तु के वेग में परिवर्तन हुआ है वो होगा V2 माइनस V1 बच्चो वेग में परिवर्तन और सम्यांतराल के अनुपात को ही हम औ Candard के रूप में परिभाशित करते हैं और इसे A बार से नुरुपित किया जाता है और इसका फार्मुला होगा वेग परिवर्तन के लिए हम लिखेंगे डेल्टा V और समयंतराल के लिखेंगे डेल्टा T वेग परिवर्तन जैसा कि अभी अभी बताया V2-V1 होगा समयंतराल T2-T1 होगा बच्चो इस सूत्र को देखकर हम इसके मात्रक को निकाल सकते हैं इसका Si मात्रक होता है Meter per second square और यह एक सधिष राशी है सधिष राशी क्यों है क्योंकि त्वरड के सूत्र में त्वरड वेग पर निर्भर कर रहा है और वेग आपको बताया जा चुका है कि यह एक सधिष राशी है अर्थात त्वरण भी एक सदिसरासी होगी इसे व्यक्त करने के लिए हमें परिमार के साथ साथ दिशा के भी अवशक्ता होगी बच्चो औसत त्वरण जिस सम्यांतराल के लिए हम परिभाशित करते हैं उस सम्यांतराल और तो औसत त्वरण के द्वारा हमें ये नहीं पता चल पाता कि उस सम्यांतराल में दिये गए सम्यांतराल में के भिन्न भिन्न क्षणों पर वस्तु का वेक परिवर्तन का दर्द क क्या है अर्थात किसी छड़ विशेश पर अगर हमें त्वरण ग्याद करना हो तो इसके लिए हम एक नए भौतिक राशी को परभाशित करेंगे जिसका नाम होगा ताच्छडिक त्वरण ये क्या है इसकी परभाशा ठीक वैसे ही निकाली जाएगी जैसे त्राप्षडिक वेक की परभाशा निकाली गए थी बच्चो यदि सम्यांतराल बहुत ही सूक्षमो अत्यल्फो जिसे आप इन्फाइनेटेसिमली स्मॉल कहते हैं तो आउसत त्वरण के सीमांत मान को ताच्छडिक त्वरण या केवल त्वरण कहते हैं बच्चो ये देख लीजे एबार आप जानते हैं आउसत त्वरण है अगर जिस सम्यांतराल के लिए या आउसत त्वरण परिभाशित किया गया है उस सम्यांतराल को अगर सून की और अगरसर कराए जाए तो उसके आउसत त्वरण के सीमांत मान को ही ताच्छडिक त्वरण के नाम से जाना जाता है यहाँ A-BAR का फार्मूला आप डेल्टा V बाई डेल्टा T लिख सकते हैं और आपको पिछले लेक्चर में आउकल गडित की परिभाशा में आपको बताये गया कि लिमिट डेल्टा T टेंड्स टू जिरो डेल्टा V बाई डेल्टा T को DV बाई DT भी लिखा जा सकता है बचो V को आप DX बाई DT लिख सकते हैं इस तरह से DDT of DX बाई DT और फाइनली आप इसे लिखेंगे D2X over DT2 ये इस तरह से जो ताक्षरिक तोरण का सूत्र है वो DV बाई DT के रूप में भी हो सकता है और इस रूप में भी हो सकता है DV बाई DT बच्चो क्या परदशित करता है या उस चाड़ वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को बताता है अब हम VT ग्राफ के द्वारा तोरण का निर्धारण करेंगे आपके सम्मुक बच्चो एक ग्राफ दिखाये गया है जिसमें X-Aक्सिस है X-Aक्सिस पर समय खीचा गया है Y-Aक्सिस पर वेग है मान लीजे कि हमारे पास एक वक्र मिला है ये वक्र ही यहाँ पर VT ग्राफ है इस वक्र पे बच्चो हम दो बिंदू चुन लेते हैं बिंदू P और बिंदू Q बिंदू P से हम समय ख्च और वेग ख्च पर लंब गिराते हैं जिससे बिंदू P के सापेक्ष हमें समय का मान T प्राफ्ट होता है बिंदू P के सापेक्ष V कमान V प्राप्त होता है बिंदू Q के से भी समय अक्ष और वेग अक्ष पे लंब गिराएंगे तो बिंदू Q के सापेक्ष समय होगा T प्लस देल्टा T और वेग होगा V प्लस देल्टा V अब बिंदू P से जाने वाली रेखा को थोड़ा आगे के तरफ प्रोसीट करेंगे यह बिंदू R पर मिलेगा यहाँ पर देख लिए बिंदू R पर 90 डिगरी का कोड बनेगा अब आप बिंदू P और बिंदू Q को एक दूसरे से मिला दीजे इस प्रकार आप देख रहे हैं बच्चों की आपको एक सरल रिखा P Q मिल रही है इस सरल रिखा P Q का आप जुकाव देख लीजे X-axis के धनादमत दिशा जिस पर की समय डौकिया गया है माल लीजे यह जुकाव अलफा है इस प्रकार से हमारे पास एक त्रिभूज बन जाता है Q P R इस त्रिभूज में जो Q R की वैल्यू है आप चितरस के अनुसार देख सकते हैं यह होगा डेल्टा V और P R की वैल्यू होगी डेल्टा T अगर हम इस सरल रिखा P Q का धाल गयाद करें तो धाल का सूत होगा 10 अलफा जहाँ अलफा क्या है जुकाव है तो P त्था Q को मिराने वाली सरल रिखा का धाल 10 अलफा होगा और इस 10 अलफा का जो फार्मुला होगा वो लंब बटे आधार होगा लंब देखे डेल्टा V है और आधार डेल्टा T है इस तरह से डेल्टा वी बाई डेल्टा टी हमें मिल जाता है और अभी अभी आपको बताया गया कि ये डेल्टा वी बाई डेल्टा टी अब P तथा Q के बीच का आउसत त्वरण ही तो है तो इस calculation को करनी के बाद हम एक नतीजे पर पहुंचे हैं नतीजा यह है इसे ध्यान से सुनिए मान लिजी की आपके पास कोई वीटी ग्राफ मिला हुआ है वीटी ग्राफ पर कोई दो बिन्दो आप चुन लिजीए उन दो बिन्दों को मिलाए जिससे आपको एक सरल रेखा पराप्ट होगी उस सरलेका का ढाल गयात कीजिए ढाल का जो मान आपको प्राप्त होगा वही उन दो बिंदों के बीच का आउसत त्वरण होगा परन्तो बच्चों अगर कोई व्यक्ति यह चाहे कि आउसत त्वरण का मान बिंदो पी और क्योंके बीच में निकाल करके वो किसी बिंदो विशेश पर त्वरण का मान गयात करना चाहे तो उसे क्या करना पड़ेगा मान लिजे कि हम बिंदो पी पर त्वरण का मान गयात करना चाहते हैं तो हमें इस बिंदू Q को धीरे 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 वक्र के अनुदिश बिंदू P की और अगरसर कराना होगा जैसे हम ये काम करेंगे डेल्टा T का मान शूनी की और अगरसर होगा और डेल्टा V का मान भी शूनी की और अगरसर होगा आएए देखें तो माली ये बिंदू Q यहां आ जाता है तो जैसे जैसे बिंदू Q वक्र के अनुदिस PQ बढ़ता जा रहा है जो सरल रेखा PQ था उसका ढालवी लगतार परिवर्तित होता जा रहा है और अंततो गत्वा यह सरल रेखा PQ बिंदू P पर एक स्पर्ष रेखा बन जाएगा जैसा कि आपको अगले चितर पे दिखाए जा रहा है देखिए यह सरल रेखा PQ बिंदू P पर स्पर्ष रेखा बन गया है अब इस स्पर्ष रेखा का जुकाव मान लीजे X-axis की धनात्मक दिशा से ठीटा है और अगर हम इसका अगर हम इस बिंदु P पर इस पर शरीखा का ढाल गयाद करना चाहें तो इसका सूत्र होगा टैन ठीटा जहां ठीटा जुका है और यह फार्मूला होगा इसका लिमिट डेल्टा T tends to zero तो डेल्टा वी बाई डेल्टा T is equal to dv by dt बचो इस equation की व्याख्या हमने पिछली लेक्चर में आउकल गडित की व्याख्या के दौरान आपको किया था अर्थात जैसे जैसे सम्यांतराल का मान शुन की और अगरसर होगा डेल्टा वी बाई डेल्टा T के सीमांत मान को ही हम ताच्छडिक त्वरण के नाम से व्यक्त करेंगे और इसका फार्मूला हो जाएगा dv by dt और dv by dt को ही ताच्छडिक त्वरण कहते हैं तो मत इस कलकुलेशन से हमें क्या पता चला हमें ये पता चला बच्चों कि यदि आपको कोई wittigraph मालूम हो उस wittigraph के किसी बिंदू पर आप त्वरण ग्याद करना चाहते हो उस बिंदू पर एक इसपरश्रेखा खीजिए इस पर श्रीखा का जुकाओ ग्याद कीजिए और टत्पस्चाथ आप उसका स्लोप निकालिए जो इस पर श्रीखा का जो ढ़ाल आपको प्राप्त होगा वही उस बिंदु पर त्वरण का मान होगा अब हम बात करेंगे एक्सटी ग्राफ के द्वारा त्वरण का निर्धारण इसको हम सबसे पहला हिस्सा देखें जब त्वरण धनात्मक है यहाँ पर एक ग्राफ बना हुआ है इस ग्राफ में एक्स एक्सिस पर समय ड्रॉ किया गया है वाई एक्सिस पर वस्तुकी इस्थिती ड्रॉ की गई है और आपको एक एक्स्टी ग्राफ इस प्रकार से मिला है यह ग्राफ आपको उस इस्थिती में मिलेगा जब त्वरण धनात्मक होगा इसको जरासा इसका हम विशलेशर देख लेते हैं बच्चो इस वक्र पे आप तीन बिंदू चुन लीजे बिंदू एक बिंदू दो और बिंदू तीन बिंदू एक पर आप इस पर श्रेखा खीचे आप देख रहे हैं बिंदू एक पर खीची के इस पर श्रेखा का धाल रिडात्मक है बिंदु दो पर इस पर श्रीखा कीचे, बिंदु दो पर खीची के इस पर श्रीखा का ढाल शून है और बिंदु तीन पर भी आप इस पर श्रीखा कीचे, आप पार हैं कि बिंदु तीन पर खीची के इस पर श्रीखा का ढाल धनात्मत है तो और आपको ये भी बताया गया है कि XT ग्राफ के किसी बिंदु पर खीची के इस पर श्रेखा का ढ़ाल वेग को व्यक्त करता है इसका मतलग ये हुआ कि यहाँ पर वेग रिडात्मक है यहाँ पर वेग शून है और यहाँ पर वेग धनात्मक है तो अगर आप ध्यान दे बच्चो तो जैसे जैसे समय बढ़ रहा है वस्तु कावेग इस वक्त के अनुदिश भी बढ़ता चला जा रहा है तो हम लिख सकते हैं कि DDT of dx by dt is greater than 0 यह तभी सम्भव है जब dx by dt का rate of change positive हो इसका मतलब और यिसी को तो बच्चो हम तुरण के नाम से भी जानते हैं यही इसका मतलब यह हुआ कि तुरण यहाँ पर धनात्मक होगा इसकी एक और पहचान देख लिजे अगर X-T graph उपर की और वक्रित हो तो आप सहच कह सकते हैं कि तुरण का मान धनात्मक होगा बच्चो दूसरा इसका बिंदू देख लिजे जब तुरण का मान धनात्मक है इस बार देखिए जो X-T graph है वो नीचे की और वक्रित है इस पर पिछले बार की तरह केलकुलेशन करते हैं यहाँ एक बिंदू एक यहाँ बिंदू दो और यहाँ बिंदू तीन चुन लेते हैं बिंदू एक पर इस पर श्रेखा खिशते हैं और बिंदू तीन पर भी इस पर श्रेखा खिशते हैं बिंदू एक पर खीची गई इ धाल धनात्मक है अर्थात यहां वेग धनात्मक है बिंदू दो पर खीची गई इस पर श्रेखा का धाल शुन है अर्थात वेग यहां शुन है और बिंदू तीन पर खीची गई इस पर श्रेखा का धाल रिडात्मक है अर्थात वेग रिडात्मक है तो यहां पर वेग धना जैसे जैसे आप आगे बढ़ रहे हैं वस्तु का वेग घट रहा है इसका अर्थ यह हुआ d dt of dx by dt less than 0 और इसे आप तुरण के नाम से भी जानते हैं इसे आप बोलते हैं a less than 0 तो इसका अर्थ यह हुआ कि अगर एक्स्टिग्राफ नीचे की और वक्त रित हो तो तुरण का मान रिरात्मक होगा अब तीसरी इस्तिति देख लिए जब तुरण का मान शून ने हो इसमें भी हम तीन बिंदों चुन लेते हैं एक दो और फिर तीन इन तीनों बिंदों पर अगर हम इस पर श्रीखाएं खीचें और उनके ढाल याद करें तो आप पाते हैं कि उनके ढाल में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है इसका मतलब यह हुआ कि बिंदू 1 पर, बिंदू 2 पर और बिंदू 3 पर वेग के मान में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है इसका अर्थ यह हुआ कि जैसे जैसे समय बढ़ रहा है इन बिंदू पर विक के मान में कोई समय के साथ कोई परिवर्तन नहीं हो रहा तो आप लिख सकते हैं d dt of dx by dt is equal to 0 अर्थाथ acceleration की value 0 तो xt graph अगर आपको एक सरल देखा प्राप्त हो बच्चों तो आप कह सकते हैं कि इस में वस्तुका तौरर का मान शुन होगा अब अगले टौपिक पर आते हैं जिसमें एक समान तौरर से गतिमान वस्तुका वीटी graph इस बार अब जो हम जिस तौरर की व्याक्रा करेंगे वो समय के साथ अपरिवर्तित रहेगा अर्था तौरर का मान समय के साथ परिवर्तित नहीं होगा तो हम इसे क्या कहेंगे एक समान तौरर इसको भी हम कई बिंदों में अध्यन करते हैं पहला जब वस्तु धनात्मक दिशा में और धनात्मक दोरा से गतिमान हो तो यहाँ पर आपको देखिए इसके लिए एक वीटी ग्राफ प्राप्त हुआ है X-axis पर समय खीचा गया है Y-axis पर वेग है यह ग्राफ देखिए बच्चों यदि इस ग्राफ के किसी भी बिंदू से वेग अक्षपर हम लम गिराएं तो हमें वेग का धनात्मक मान ही प्राप्त हो रहा है इसका मतलब यह हुआ कि वेग का मान धनात्मक होगा दूसरी तरफ यदि इस वीटी ग्राफ का हम धाल याद करें तो आप पा रहे हैं वीटी ग्राफ का धाल धनात्मक है अर्थाद एक्सलरेशन का मान भी धनात्मक होगा अब इसकी भौती किस्सिती बच्चों देख लिजे मान लिजे कि यह X-axis है यह मूल बिंदू है और यह यहां पर मान लिजे T is equal to zero पर जो वस्तू का वेग है वो V-naut है मान लिजे कि यह वस्तू इस वस्तू के अस्तान के कोई कार है जो T is equal to zero पर उसका वेग V-naut है और यह वस्तू यदि इसका वेग धनात्मक है इसका अर्थ यह हुआ कि X-axis के इसके वेग की दिशा X-axis के धनात्मक दिशा के ओर है और इसमें जो तुरण उत्पन हुआ है वो भी X-axis के धनात्मक दिशा में ही है बच्चो यदि तुरण और वेग दोनों एक ही दिशा में हो इसका अर्च ये हुआ कि वस्तू की चाल उत्र-उत्र बढ़ती जाएगी दूसरी सित्य देखे जब वस्तू धनात्मक दिशा में परन्तू रिरात्मक तोरण से गतिमान हो आप ये ग्राफ देख लिजे यहाँ पर आप मान लिजे कि वस्तू का वेग वी नौट है टी इस इकॉल टू जिरो पर यदि इस वीटी वक्र के किसी भी बिंदू से वेग अक्ष पर लंब गिराएं तो हमें वेग का धनात्मक मान ही प्राप्त हो रहा है इसका मतलब यह हुआ कि वेग धनात्मक है और यदि हम इस वीटी वक्र का धाल निकालें तो आप देख लिजे इसका धाल रिडात्मक है अर्था तुरण का मान रिडात्मक होगा अब इसकी जो भौ利 कि स्थिती देख लिजे मान लिजे यह X-axis है यह मूल बिंदू है मूल बिंदू पर T is equal to 0 मान लिजे वस्थ के रूप में कार है T is equal to 0 पर वस्थ का वेग V-naut है और चुकि वस्थ का वेग धनात्मक है इसका मतलब यह कार X-axis के धनात्मक धिशा में ग इसका मतलब कि वस्तू पे जो तुरण है उसकी दिशा एकसेस के रिडात्मक दिशा में है। अब आप देखिए कि वस्तू के वेग की दिशा एकसेस के धनात्मक दिशा में है और तुरण एकसेस के रिडात्मक दिशा में है। वेग और तौरण दोनों ही वीपरित दिशाओं में है इसका अर्थ ये हुआ कि वस्तू एक्स एक्सिस के धनात्मक दिशाओं में जब बढ़ेगी तो उसकी चाल उत्तरोत्तर घट्टी चली जाएगी तीसरी सिति देखे जब वस्तु रिडात्मक दिशा में रिडात्मक त्वरा से गतिमान है ये आप देखे एक्स एक्सिस है इस पर समय खीचा गया है ये वाई एक्सिस है ये वेक की धनात्मक दिशा है और ये वेक की रिडात्मक दिशा है मान लीजे कि T is equal to 0 पर वस्तु का वेग V0 है अगर आप इस VT ग्राफ की किसी भी बिंदू से अगर वेग अक्ष पर लम गिराएं तो आपको वेग का रिडात्मक मान ही मिलेगा इसका मतलब कि वस्तु का वेग रिडात्मक है और यदि इस VT वक्र का हम ढाल व्याद करें तो आप पाएंगे कि यह रिडात्मक है अर्थाथ इसके लिए तुरण भी रिडात्मक होगा इसकी भौतिक इस्ति देख लीजे यह मान लीजे X-axis है यह मूल बिंदू है मूल बिंदू पर मान लीजे T is equal to 0 है वस्तू के रूप में कार है मूल बिंदू पर वस्तू का वेग वी नौट है परंतो वस्तू के वेग के दिशा X-axis के रिडात्मक दिशा में है इस दिशा में इसका वेग है और X-axis के रिडात्मक दिशा में है इसमें तुरण भी है और चुकि वेग और तौरण दोनों ही एक ही दिशा में हैं अर्थात जब यह कार X-axis के रिडात्मक दिशा में बढ़ेगी तो इसकी चाल उत्तर उत्तर बढ़ती चली जाएगी चौतिय स्थिति देख लिजे कोई वस्तु पहले T1 समय तक धनात्मक दिशा में चलती है और फिर रिडात्मक दिशा में रिडात्मक तौरण के साथ गतिमान हो जाती है आप देख लिजे कि T is equal to 0 पर वस्तु का वेग V-naut है इसको हम दो हिस्से में देखेंगे T is equal to 0 से लेकर के T1 के बीच में आप देखें तो इसमें 0 से लेकर के T1 के बीच में वस्तु का वेग धनात्मक है परंतो धाल अगर आप देखें तो वो रिडात्मक आ रहा है अर्था 0 से लेकर के T1 के बीच में जो त्वरण है वो तो रिडात्मक है परंतु वेग धनात्मक है ये हिस्सा हो गया लेकिन T1 के बाद वस्तु का वेग रिडात्मक हो जाता है क्योंकि इस VT ग्राफ से अगर हम वेग अक्ष पे लंब गिरा है तो हमें रिडात्मक मान परा जाता है ऐसी इसके भौतिक इस्तिती बच्चों देख लिजी माल लिजी ये X एक्स है ये मूल बिंदू है ये माल लिजी T1 है मूल बिंदू पर माल लिजी T is equal to 0 माल लिया गया है यहां पर वस्तु का वेग वी नौट है वस्तु X एक्स के धनात्मक दिशा में गतिमान है और इसके त्वरण की दिशा X इसके रिडात्मक दिशा में है इस तरह से वस्तु T1 समय तक गति करता है इस दोरान वस्तु की चाल निरंतर घटी चले जाती है T1 टाइम पर देखिए वस्तु का वेग शुन्य हो जाता है अर्थाद बिन्दू T1 पर वस्तु यहां पर कार यहां पर रुख जाएगी वस्तु के वेग की दिशा अब यहां से देखिए क्या होने वाला है यहीं से अब कार अपनी दिशा को परिवर्टित कर देगी अब वस्तु के वेग की दिशा एकसेस के रिडात्मक दिशा में हो जाएगा और तुरर्ण की दिशा तो पहले से ही X-axis के रिडात्मक दिशा में था और इस बार जब वस्तु X-axis के रिडात्मक दिशा की ओर गती करेगा तो चुकि वेग और तुरर्ण दोनों एक ही दिशा में हैं इसलिए इस बार वस्तु के चाल उत्रोतर बढ़ता चला जाएगा इन ग्राफिकल एनेलिसिस के बाद हम कुछ कंक्लूजन पर पहुँचे हैं उन कंक्लूजन को देख लिजे बच्चो तुरर्ण की उत्पतित तीन प्रकार से हो सकती है पहला वेग के परिमार जिसे आप चाल भी कहते हैं उसमें परिवर्तन के द्वारा या वस्तु की दिशा में परिवर्तन के द्वारा या उपरोक्त दोनों के परिवर्तन के द्वारा हम वस्तु में तुरर उत्पन कर सकते हैं दो और कुछ और कंक्लूजन है बच्चों, यदि वेग और तुरर दोनों धरात्मक हैं, तो चाल बढ़ेगा, यदि वेग और तुरर दोनों रिडात्मक हैं, तो भी चाल बढ़ता है, यदि वेग और तुरर की दिशाएं वीपरीत हैं, तो वस्तु की चाल घटने लगती है अब आते हैं बच्चो एक question पे question है किसी कड़ की एक विमी सरल आवर्थ गती के लिए XT graph दिखाया गया है समेट T is equal to 0.3 second, 1.2 second और minus 1.2 second पर कड़ की इस्तिती, वेग और तुरण के चिन क्या होंगे यह हमें ग्याद करना है इस जो graph है उसको दिख लिए इस पे X axis पर समेट रोग किया गया है Y axis पर कड़ की इस्तिती है आप देखिए यह T is equal to 0 है और T is equal to 1 है, 2 है, 3 है and so on है बच्चों अगर आप इस graph को ध्यान से देखें तो आप देख सकते हैं कि इस कड़ की गती T is equal to 0 के पहले से हो रही थी इसको समझने के लिए हम जरा T is equal to 0 की भौतिक अर्थ को समझेंगे इसका अर्थ क्या है, बच्चों T is equal to 0 का अर्थ यह होता है कि T is equal to 0 वह खशण होता है जिस खशण पर प्रेक्षक किसी कड़ की गती का प्रेक्षण आरंभ करता है और ऐसा आपको चित्र से दिख रहा है, graph से दिख रहा है कि T is equal to 0 के पहले से ही कड़ गती मान है तो इस प्रकार T is equal to minus 1 second का अर्थ यह होगा कि जिस खशण प्रेक्षक ने गती के मापन अथवा प्रेक्षण का आरंभ किया उसके एक second पहले का समय इसी प्रकार अब आएए हम अपने इस question को solve करते हैं इसमें तीन समय दिये गए हैं, मैं आत्र मैं आपको 1.2 second के लिए इस question को solve करके बताऊंगा बाकी के दो इससे आपको swim करने होंगे देखे यहाँ पर 1 second है, यह 2 second है, यहाँ पर कहीं 1.2 second होगा 1.2 second से आप इस स्थिती अक्ष के समय अंतर एक रेखा कीचे, आपको एक बिंदु मिलेगा इस बिंदु से आप स्थिती अक्ष पर लंब डालिए यह स्थिती अक्ष पर गिरा हुआ लंब आपको उस खशन कड़ की स्थिती को बताता है और आप सहज रूप से देख सकते हैं कि यहाँ पर इस्थिती धनात्मक है अर्थात x greater than 0 होगा यदि इस बिंदु पर हम एक इस पर शरेखा कीचें तो आप देख सकते हैं कि इस पर शरेखा का जो ढाल है वो धनात्मक है अर्थात 1.2 सेकेंड पर कड़ का वेग भी धनात्मक होगा अब हमें acceleration ग्याद करना है इसके लिए चूकि यह कड़ सरलावर गती कर रहा है और सरलावर गती के लिए जो defining equation है वो है acceleration is proportional to minus x अब देख लीजे अगर x positive है तो आप इस equation से देख सकते हैं कि acceleration negative होगा बच्चो acceleration निकालने का एक और तरीका है वो आपको मैं अभी अभी चर्चा किया हूँ कि यदि x t graph नीचे की और वक्रित हो तो acceleration की value negative होती है आप देखें कि 1 सेकेंड से 2 सेकेंड के बीच के समयांतराल में x t graph नीचे की और वक्रित है अर्थाथ acceleration negative होगा अब वी t graph के दोरा जरा हम विस्थापन का धरर देख लेते हैं बच्चो ये x axis पे समय ड्रॉक किया गया है y axis पर wave है और कोई वस्तू है जो एक समान wave से गतिमान है जिसका वी t graph आपको एक सरल रेखा दिखाया गया है मान लिजे के वस्तू का wave यू है बच्चो बिंदू A के साप एक्च वस्तू का wave यू है और समय शुन है बिंदू B के साप एक्च भी वस्तू का wave यू है जबकि समय मान लिजे T है अगर आप देखें तो ये जो वी t वक्र आपको मिल रहा है और ये जो समय अक्ष मिल रहा है इन देनों के बीच जो घिरा छितरफल है वह आयत का निर्मार कर रहा है यदि इस आयत O, A, B, C का छितरफल ग्याद करें तो आप लिख सकते हैं A, B, G, O, B जहां A, B की वैलू T के बरावर होगी जहां A, B, G, O, A जहां O, A की वैलू U होगी और A, B की वैलू T के बरावर होगी यदि वेग में समय अंतराल का हम गुड़ा करें तो बच्चों हमें विस्थापन ही प्राक्त होता है इससे हमें पता चलता है कि वीटी ग्राफ और समय अंक्षिक के बीच जो घिरा हुआ च्छेतरफल है वो वस्थापन को व्यक्त करता है अंत में आते हैं बच्चों ग्रीकार पे दिखाए गए ग्राफ के लिए किसी उचित भौतिक इस्तिती का सुझा दीजे यहाँ पर आपको वीटी वक्र दिखाए गया है यहाँ पर आपको एटी वक्र दिखाए गया है यह दोनों वक्रों को ध्यान से देखिए और उचित भौतिक इस्तिती के बारे में आप यहाँ बताईए बच्चों मुझे पूरा विश्वास है कि आज के लेक्चर से आप लाफान मित हुए होगे धन्यवाद